क्या यशराज ने अपनी हिट फ्रेंचाइजी के अगले सीक्वल की प्लानिंग कर दी है? क्या यशराज ने इस सीक्वल में दो बड़े सुपरस्टार को कास्ट करने की ठानी है? वो सुपरस्टार्स जिनकी फीस ही सौ सौ करोड़ से ऊपर है, क्या इन सुपरस्टार को लेकर ये मल्टी मिलियन का प्रोजेक्ट तैयार किया जा रहा है? वेल, ऐसी ही कुछ खबर आज सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रही है। एक पोस्टर सामने आया है जो कि यशराज की सुपरहिट सीरीज धूम का है। ये पोस्टर Dhoom 4 का है और इसमें बताया गया है कि यशराज फिल्म्स ने Dhoom 4 के लिए कास्ट किया है सलमान खान और Akshay Kumar को। इस पोस्टर को देखते ही सलमान और अक्षय के फैंस काफी खुश हो गए और उन्होंने कई सारे रिएक्शंस दिए और मीम शेयर किए कि कैसे ये दोनों सुपरस्टार्स एक साथ नजर आने वाले हैं। धूम यशराज की हिट फ्रेंचाइजी है। पहली बार जॉन अब्राहम को लिया था, सेकंड टाइम ऋतिक रोशन को लिया था, थर्ड टाइम आमिर खान को लिया था और इस बार क्या वाकई में दो एक्टर्स को लेकर ये फिल्म बनाई जा रही है? वैसे जब इस फोटो के बारे में रिसर्च किया गया तो पता चला कि जो फोटो है ये यशराज की तरफ से नहीं बनाया गया है, बल्कि एक फैन मेड पोस्टर है। उस फैन का ये मानना है कि Dhoom 4 में यशराज को इन दोनों एक्टर्स को कास्ट करना चाहिए। भला आपको क्या लगता है, अगर इस सुपरहिट सीरीज धूम का अगला सीक्वल आता है तो क्या वाकई में ये कास्टिंग परफेक्ट है? और अगर इस फिल्म में सलमान खान और Akshay Kumar को कास्ट किया जा रहा है तो फिर कौन पॉजिटिव रोल में होगा और कौन नेगेटिव रोल में होना चाहिए, ये भी बताइए। और साथ में लीड एक्ट्रेसेस इनके साथ कौन जमेगी, ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें।